भारत के ये चार लाल अंतरिक्ष में इतिहास रचने को हैं तैयार। PM मोदी ने की नामों की घोषणा, दुनिया देखेगी दम। 400 किलोमीटर की कक्षा में 3 दिनों के मिशन के लिए उड़ान भरेंगे भारत माता के ये चार लाल, पृथ्वी पर वापस आकर भारत का बढ़ाएंगे मान। लॉन्च होने को है भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन gaganyaan. आखिर क्यों और कैसे हुआ इन चार जाबाजों का चुनाव, बताएंगे पूरी बात। चांद और सूरज के बाद भारत एक बार फिर से अंतरिक्ष में इतिहास रचने को तैयार है। दरअसल भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो अपने gaganyaan की शुरुआत करने जा रही है और PM मोदी ने जब 2018 में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन gaganyaan की घोषणा की थी, तभी से संभावित अंतरिक्ष यात्रियों के नामों पर सस्पेंस बना हुआ था। आज उस सस्पेंस से पर्दा उठ चुका है और उन चार जाबाजों के नाम का खुलासा हो चुका है जो अंतरिक्ष में जाने वाले हैं। उनके नाम है प्रशांत बालकृष्ण नायर, अंगद प्रताप, अजीत कृष्णन और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला। जी हां, चंद्रयान और आदित्य L1 की सफलता के बाद ये मिशन इसरो को और बुलंदियों पर पहुंचाएगा। gaganyaan भारत का पहला मानव मिशन होगा। भारत का पहला मानव मिशन अंतरिक्ष मिशन gaganyaan अब बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है। चारों अंतरिक्ष यात्री जो इस वक्त बेंगलुरु में अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण सुविधा में ट्रेनिंग ले रहे हैं, मंगलवार को तिरुवनंतपुरम में इसरो के विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र में थे, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें दुनिया के सामने पेश किया। TOI ने जुलाई 2019 में सबसे पहले बताया था कि gaganyaan के सभी चयनित अंतरिक्ष यात्री टेस्ट पायलट होंगे, क्योंकि ये भारत का पहला अंतरिक्ष उड़ान मिशन है। अपने विशेषज्ञता के कारण टेस्ट पायलटों को आमतौर पर उस हर चीज का अध्ययन करने के लिए कहा जाता है जो पहले कभी नहीं आजमाई गई। आपको बता दें कि अंतरिक्ष यात्री बनने के लिए आवेदन करने वाले बहुत से टेस्ट पायलटों में से 12 लोगों को सितंबर 2019 में बेंगलुरु में हुए पहले चरण के चयन में सफलता मिली। ये चयन भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के अधीन आने वाले इंस्टीट्यूट ऑफ एरोस्पेस मेडिसिन द्वारा किया गया था। कई चरणों के चयन के बाद इंस्टीट्यूट ऑफ एरोस्पेस मेडिसिन और इसरो ने अंतिम 4 लोगों को चुना। 2020 की शुरुआत तक इसरो ने चारों को शुरुआती प्रशिक्षण के लिए रूस भेजा, जो कोविड-19 के कारण कुछ देरी के बाद 2021 में पूरा हुआ। उसके बाद से चारों को कई एजेंसियों और सशस्त्र बलों की ओर से ट्रेनिंग दी जा रही है। इसरो अपने मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र को प्रशिक्षण के लिए विभिन्न सिमुलेटरों से लैस करने पर काम कर रहा है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को तिरुवनंतपुरम के विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का दौरा किया। साथ ही भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के महत्वाकांक्षी gaganyaan मिशन के लिए प्रशिक्षण ले रहे 4 टेस्ट पायलटों के नामों की घोषणा की। बताते चले कि इसरो का gaganyaan मिशन साल 2025 तक लॉन्च होगा। हालांकि इसके शुरुआती चरणों को इसी साल यानी कि 2024 तक पूरा किया जा सकता है। इसमें 2 मानव रहित मिशन को अंतरिक्ष में भेजना शामिल है। जब ये मिशन सफल होंगे उसके बाद ही एस्ट्रोनॉट को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। gaganyaan मिशन इसरो द्वारा विकसित भारत के मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। gaganyaan मिशन भारत का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन है। इस मिशन के तहत 4 चालक दल के सदस्यों को 400 किलोमीटर की कक्षा में 3 दिनों के मिशन के लिए लॉन्च करना और उन्हें सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाना है। इसरो ने इस मिशन की टेस्टिंग पिछले साल की थी। वहीं बुधवार को इसरो ने इसके क्रायोजेनिक इंजन की टेस्टिंग की। इस मिशन में ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर का खास